नई दरोगा भर्ती पुलिस भर्ती का रास्ता साफ हो गया है। अगर आपको नई भर्ती का इंतजार है, दरोगा भर्ती या पुलिस भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए खुशखबरी है। शासन के निर्देश के बाद नई भर्ती का विज्ञापन जारी किया जाएगा। विज्ञापन कब तक आ सकता है, इस विषय में पूरी जानकारी इस चैनल के माध्यम से आपको दी जाएगी। आपको यह भी बताना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, नई दिल्ली, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड और हरियाणा की खबर इस चैनल के माध्यम से दी जाती है। वही खबर दी जाती है जो पूर्णतः सही होती है। आप खबर को गलत सिद्ध नहीं कर पाएंगे। हाँ, समय परिवर्तन हो सकता है, लेकिन खबर गलत नहीं हो सकती है। हमने आपसे कल बोला था, कल की वीडियो अगर आप लोगों ने देखा होगा सुबह की वीडियो, तो उसमें बोला गया था कि पीसीएस का परिणाम आज आएगा और पीसीएस का परिणाम जारी किया गया। अब UP पीसीएस 2023 का notification भी आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा। और आयोग ने पहले भी आपको बताया है कि थर्ड वीक में, लेकिन डेट नहीं बताया। डेट मैं आपको बता दूं, 18 से 21 के बीच में आपको UP पीसीएस 2023 का notification देखने को मिल जाएगा और प्रारंभिक परीक्षा परिणाम आते आते पदों की संख्या में वृद्धि भी होगी। लेकिन परिणाम के संबंध में और आज के समाचार पत्र में इसके संबंध में क्या लिखा हुआ है, क्या बताया गया है, पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलेगी। शिक्षा मित्रों का बड़ा ऐलान लखनऊ में होगा, क्या होगा इस वीडियो में बताऊंगा। तेरह हजार पद किए गए समाप्त, चल गई कैंची। इसी प्रकार से पद समाप्त किए जाएंगे तो प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने वाले युवाओं का क्या होगा। UP ट्रिपल एस सी के माध्यम से दो बड़ी नोटिस आपको देखने को मिल सकती है। बिग न्यूज़ दूंगा मैं आपको। और मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आप बंद दरोगा की तैयारी कर रहे हैं, एसओ की तैयारी कर रहे हैं या आने वाली नई भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, तो इस वीडियो को पूरा वॉच आपको करना चाहिए। पटवारी भर्ती में झंझट, यानी कि पटवारी भर्ती में कोई झंझट नहीं है। झंझट जो था पुनर्परीक्षा होगी। अगर पुनर्परीक्षा होगी तो झंझट वाली कौन सी बात है, लेकिन प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने वाले युवाओं में झंझट आ गया है, दिमाग में झंझट बस गया है, तो उस पर बात करेंगे। नए आयोग के गठन में देरी और नए आयोग के फेर में कई भर्तियां फंसी हुई हैं, इस पर बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा बात करेंगे तो पूरी जानकारी आपको मिलेगी। नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आज हम बात करेंगे अभी की latest update के बारे में। आज 10 फरवरी, आप देख रहे हैं दैनिक समाचार। बात होगी टॉप न्यूज़ की। पहली खबर के बारे में बात करते हैं पटवारी भर्ती को लेकर। खबर उत्तराखंड की है। युवाओं के आंदोलन के बावजूद 12 फरवरी को प्रस्तावित पटवारी लेखपाल भर्ती परीक्षा स्थगित नहीं की जाएगी। लोक सेवा आयोग ने तय कार्यक्रम के अनुसार जारी परीक्षा कराने का निर्णय लिया है, यानी कि परीक्षा निर्धारित तिथि पर होगी, कोई परिवर्तन नहीं होगा। गुरुवार को देहरादून में आंदोलन कर रहे युवाओं की प्रमुख मांग जांच पूरी होने तक 12 फरवरी को प्रस्तावित पटवारी लेखपाल भर्ती स्थगित करने की भी थी। सूत्रों के अनुसार गुरुवार को आयोग की बैठक में इस परीक्षा को यथावत रखने का निर्णय लिया गया है। उक्त परीक्षा 8 जनवरी को हुई थी, जिसमें पेपर लीक होने की पुष्टि होने के बाद परीक्षा को रद्द करते हुए 12 फरवरी की तिथि निर्धारित की गई थी। तो आप बताइए, कितना भी कुछ कर लीजिए, अपने दिमाग में झंझट पाल लीजिए, जब आयोग नहीं चाहेगा परीक्षा रद्द करना तो आप रद्द नहीं करवा पाएंगे, आयोग नहीं चाहेगा परीक्षा तिथि में परिवर्तन करना तो आप नहीं करवा पाओगे। इसलिए जब एक बार आयोग ने कह दिया परीक्षा निर्धारित तिथि पर होगा तो आप कितना भी आंदोलन कर लो, कितना भी धरना दे दो, कुछ होने वाला नहीं है। बशर्ते अगर आयोग के द्वारा पारदर्शी तरीके से परीक्षा का आयोजन नहीं कराया गया, आयोग नहीं करवा पाता है, तब फिर आप आरोप लगाने के लिए तैयार रहेंगे और आपके पास पॉइंट मिल जाएगा। तो अब देखना होगा क्या होता है आगे। वैसे परीक्षा निर्धारित तिथि पर होगी या आयोग के द्वारा स्पष्ट कर दिया गया है। आयोग का रुख स्पष्ट है कि निर्धारित तिथि पर निर्धारित तिथि में अब परिवर्तन नहीं होगा, इसी तिथि पर आपको परीक्षा देना पड़ेगा, यानी कि 12 फरवरी को परीक्षा होगी। अगली खबर नए अध्यक्ष सदस्यों के इंतजार को लेकर है। इन्हीं दो के इंतजार में भर्ती अटकी हुई है। तो क्या नए आयोग के माध्यम से भर्ती होगी या पुराने आयोग के माध्यम से भर्ती होगी या बोर्ड के माध्यम से भर्ती होगी? देखिए, उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग के अध्यक्ष एक चार सदस्य का कार्यकाल पूरा हो चुका है और उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में सदस्यों के सभी पद खाली हैं। नए अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति पर अभी तक कोई निर्णय नहीं हुआ है। ऐसे में अभ्यर्थियों को अब नए शिक्षा सेवा आयोग के गठन का इंतजार है ताकि माध्यमिक और उच्च शिक्षा में फंसी दो बड़ी भर्तियां शीघ्र शुरू हो सके। तो कब तक गठन होगा यह महत्वपूर्ण है। इसमें कई प्रक्रियाएं हैं, यह भी महत्वपूर्ण है। तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, नए आयोग के गठन में कम से कम दो से चार महीने का वक्त लगेगा। कितना? दो से चार महीने का वक्त लगेगा। इसका मतलब है अगर नए आयोग के माध्यम से परीक्षा का आयोजन होता है तो कम से कम छः से दस महीने तक जा सकता है। छः से दस महीने तक। दोनों परीक्षाओं की मैं बात कर रहा हूं, एक परीक्षा छः से आठ महीना, दूसरी परीक्षा छः से दस महीना, यानी कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा का आयोजन और टीजीटी पीजीटी का आयोजन आज से लगभग छः महीने तक जा सकता है अगर नए आयोग के माध्यम से परीक्षा आयोजन की तैयारी की जाती है। छः से दस महीना कम नहीं होता है। तो यह भर्ती नए आयोग के फेर में फंस गई या तो पुराने बोर्ड और आयोग के माध्यम से परीक्षा का आयोजन हो जाए, इसकी मांग आपको निरंतर करनी चाहिए, नहीं तो यह भर्ती भैया 2024 पहुंच जाएगी। सत्यता यही है, सत्य को सुनिए, पहचानिए, तभी आपका कल्याण हो सकता है। वैसे तैयारी जारी रखिए। अगली अपडेट है, एसएससी की कल ही मेरे द्वारा पोस्ट के माध्यम से आपको जानकारी दी गई थी। कर्मचारी चयन आयोग की ओर से बृहस्पतिवार को सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स यानी कि सीएपीएफ जीडी 2022 के अंतर्गत अर्धसैनिक बलों की चल रही भर्ती प्रक्रिया में पदों की संख्या में वृद्धि की गई है। भर्ती के लिए विज्ञापन जारी होते समय पदों की संख्या चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर थी, जो करीब दोगुनी होकर छियालीस हज़ार चार सौ पैंतीस हो गई है। अब किसमें कितने पद हैं, इस संबंध में आपको जानकारी होना चाहिए। अब पदों की संख्या क्या है? बीएसएफ में इक्कीस हज़ार बावन, सीआरपीएफ में ग्यारह हज़ार एक सौ उनहत्तर, आईटीबीपी में एक हज़ार आठ सौ नब्बे, एसएसबी में दो हज़ार दो सौ चौहत्तर, सीआईएसएफ में छः हज़ार साठ, असम राइफल में यहाँ पर असम होना चाहिए, असम राइफल लिखा हुआ कोई बात नहीं, तीन हज़ार छः सौ एक, सचिवालय सुरक्षा बल में दो सौ चौदह और नारकोटिक्स ब्यूरो में एक सौ पचहत्तर। तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब बात करेंगे हरियाणा सरकार की। गुड न्यूज, बड़ी खबर मैं आपको देने जा रहा हूं। तृतीय और चतुर्थ श्रेणी की भर्तियों की मांग पर दोबारा भेजने के निर्देश। हरियाणा सरकार ने विभागों, बोर्डों व निगमों को ग्रुप सी व डी पदों की नई व लंबित मांगों को कॉमन पात्रता परीक्षा यानी कि सीईटी के तहत राज्य सरकार द्वारा जारी आयु सीमा के दिशा निर्देश के अनुरूप हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग को पुनः भेजने के निर्देश दिए गए हैं। तो आयु सीमा क्या निर्धारित की गई है? आयु सीमा 18 वर्ष कम से कम, अधिकतम 42 वर्ष होगी, जो सरकार के द्वारा निर्धारित किया गया है। अब बात करते हैं शिक्षा मित्रों की मांग पत्र को लेकर। शिक्षा मित्रों का महासम्मेलन 20 को लखनऊ में होगा। प्रदेश के शिक्षा मित्रों का महासम्मेलन 20 फरवरी को लखनऊ में रामाबाई पार्क में आयोजित किया जाएगा, जिसमें शिक्षा मित्र नियमितीकरण की मांग उठाएंगे। शिक्षा मित्र अवकाश लेकर सम्मेलन में अपने परिजनों के साथ पहुंचेंगे और उनकी मांग है कि उन्हें परमानेंट किया जाए। तो क्या परमानेंट वर्तमान सरकार करेगी? किसी भी कीमत पर नहीं करेगी। हमसे आप लिखवा लीजिए, मैं अपनी जिम्मेदारी लेता हूँ, दुनिया की जिम्मेदारी नहीं लेता। गारंटेड कि बिना आप परीक्षा पास किए वैसे जैसे अखिलेश यादव ने कर दिया था वैसा आप सपना देखिए, अब पूरा पूरा होने वाला नहीं है। सत्यता यही है, सत्य अटल है और इसे कोई ठुकरा नहीं सकता है। आप परीक्षा के माध्यम से होते हैं तो परमानेंट हो सकते हैं। हाँ, वेतन वृद्धि वृद्धि के लिए बात करिए तो हो सकता है आपका कल्याण हो जाए। अब बात करते हैं हरियाणा सरकार की। एक और महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा। देखिए, हरियाणा सरकार के विभिन्न विभागों में एक अप्रैल से करीब तेरह हजार चार सौ बासठ सरकारी पदों को खत्म कर दिया जाएगा। अब ये अच्छी खबर है या बुरी खबर? हरियाणा में बीजेपी की सरकार है, मध्य प्रदेश में बीजेपी, उत्तराखंड में बीजेपी, उत्तर प्रदेश में बीजेपी, यानी कि जहां जहां बीजेपी की सरकार इस तरह की घटनाएं आपको देखने को मिले होंगी। यह सत्य है, इसे कोई ठुकरा नहीं। आखिरकार पदों को समाप्त क्यों किया जा रहा है, रीजन बताना चाहिए सरकार को। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि हरियाणा सरकार के विभिन्न विभागों में एक अप्रैल से करीब तेरह हजार चार सौ सरकारी पदों को खत्म कर दिया जाएगा। इस संबंध में वित्त विभाग ने सभी विभागाध्यक्षों को निर्देश जारी कर दिए हैं। सबसे अधिक जन स्वास्थ्य विभाग में चार हज़ार चार सौ छियालीस, लोक निर्माण विभाग में तीन हज़ार पाँच सौ पैंतीस और स्वास्थ्य विभाग में दो हज़ार आठ सौ सत्तावन पदों पर कैंची चली है। प्रिंटिंग एवं स्टेशनरी विभाग में आधे से अधिक पाँच सौ छह पदों को खत्म कर दिया गया है। शिक्षा विभाग में किसी पद पर कैंची नहीं चली है। प्रदेश सरकार ने मौलिक शिक्षा के नब्बे हज़ार सात सौ पैंसठ और माध्यमिक शिक्षा के बासठ हज़ार दो नौ सौ अट्ठाईस पदों को बरकरार रखा है। हालांकि उच्चतर शिक्षा के ग्यारह हज़ार सात सौ सड़सठ पदों में मांग पत्र एक सौ अड़तालीस पदों को काट दिया गया है। तो भैया इस तरह की कटौती की जाएगी तो युवाओं का क्या होगा? इस पर आपका क्या राय है? सरकार के द्वारा ऐसा क्यों किया जा रहा है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अब बात करते हैं नई भर्ती की, दरोगा भर्ती और पुलिस भर्ती। मैं आपको बता दूं, हरियाणा पुलिस में सब इंस्पेक्टर, सहायक सब इंस्पेक्टर और हेड कांस्टेबल के चार हज़ार पाँच सौ छत्तीस पदों का सृजन किया जाएगा। इन पदों के सृजन से पुलिस विभाग में पदोन्नति असमानता समाप्त होगी। ऐसे में सभी कार्मिकों को समानता के तहत पदोन्नति का लाभ मिल सकेगा। अब मैं बताता हूं आपको कि जब पदोन्नति होगी तो पद रिक्त होंगे और जब पद रिक्त होंगे तो भर्ती के अवसर पैदा होंगे और विज्ञापन आपको देखने को मिलेगा। विज्ञापन कब आएगा अभी स्पष्ट नहीं है, इसलिए आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। आपको बता दें, पदोन्नति के बाद जो भी रिक्त पद होंगे उस पर विज्ञापन आएगा, लेकिन थोड़ा वक्त लगेगा। इसलिए अगर आप दरोगा भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, पुलिस भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो इंतजार रहिए, चुनाव आने वाला है, गिफ्ट आपको जरूर मिलेगा। यहाँ पर देखिए बताया गया है, हरियाणा में पुलिस में चार हज़ार पाँच सौ छत्तीस नए पद सृजित, पदोन्नति का रास्ता साफ। तो भैया पद सृजित किए गए तो पदोन्नति का रास्ता साफ है। जब प्रमोशन होगा, पदोन्नति होगी तो आगे भर्ती भी आएगी, या निश्चित है। अब कितने पदों पर भर्ती आएगी इसकी अभी तो कोई गारंटी नहीं है, लेकिन भर्ती आना लगभग लगभग तय माना जा रहा है। आप इसको लिख लीजिए, चुनाव से पहले आपको बड़ी बड़ी भर्तियां देखने को मिलेंगी। आपको मैं गुड न्यूज दे रहा हूं, इसलिए वीडियो को पूरा सुनने का प्रयास किया करिए। अब बात करते हैं पीसीएस की। पीसीएस मेंस में एक हज़ार सत्तर अभ्यर्थी हुए उत्तीर्ण, अब इंटरव्यू की बारी। अब मेरे द्वारा आपको जानकारी कब दी गई थी कि परिणाम आएगा? लोग परसों बता रहे थे, नरसों बता रहे थे, हम कल की सुबह की वीडियो में बता दिए थे कि परिणाम आज या कल में आएगा। आज संभावना प्रबल है, आज आएगा। जब तक मुझे कंफर्म नहीं था भैया तब तक मैंने कोई जानकारी आपको नहीं दी। कल सुबह कंफर्म हुआ, लगभग नहीं रात में कंफर्म हुआ था, और सुबह की वीडियो मेरे द्वारा बताया गया कि आज रात में परिणाम जारी होगा, काउंटडाउन शुरू है, अधिकतम कल हो सकता है। और जो मेरे द्वारा बताया गया वही बात अटल सत्य थी और परिणाम आ गया। देखिए पीसीएस मेंस में एक हज़ार सत्तर अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए। अब इंटरव्यू की बारी, कल सुबह की वीडियो देख लो चैनल पर। आज मैं वीडियो ये बना रहा हूं, कल सुबह वाली वीडियो देख लेना जाके, बात गलत निकले चैनल को सब्सक्राइब करके चले जाना। मैं नहीं कहूंगा चैनल सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करोगे तो सही जानकारी आपको मिलेगी, मुझे नहीं मिलेगी।
और यहाँ पर मैं आपको बता दूं, पीसीएस 2023 का विज्ञापन जल्द आएगा और यहाँ पर बताया गया कि पीसीएस मुख्य परीक्षा में वैकल्पिक विषय हटाए जाएं। यहाँ देखिए, अभ्यर्थी की मांग है कि वैकल्पिक विषय हटाए जाएं, तो इसी सप्ताह इसके संबंध में बैठक होनी है, यानी कि और 18 से 21 के बीच आपको विज्ञापन देखने को मिल जाएगा। तो अगला सप्ताह सोमवार से लेकर शुक्रवार के बीच में बैठक में निर्णय ले लिया जाएगा, उसके बाद आपको विज्ञापन देखने को मिल जाएगा। तो गुड न्यूज़ मैं आपको दे रहा हूँ। तो इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी मैं आपको देता रहता हूँ। एक और खबर देना चाहता हूँ जिसके संबंध में आपको जानकारी होना आवश्यक। UP ट्रिपल एस सी की, UP ट्रिपल एस सी के माध्यम से जो कट ऑफ है वन दरोगा का, वह एक आधार पर माना जाए तो बहुत ज़्यादा 65 प्लस है। और हाँ 65, हाँ अब उसको एक बार चेक करके मैं आपको बताऊंगा कितना कट ऑफ है। अब जो कट ऑफ जारी होने वाला है, कब तक जारी होगा, परीक्षा कब होगी। देखिए दोस्तों, परीक्षा जो है अप्रैल के सेकेंड वीक के बाद कोई भी तिथि निर्धारित की जा सकती है। अगर निकाय चुनाव नहीं पड़ा तो, निकाय चुनाव पड़ा तो हो सकता है परिवर्तन भी हो जाए, हो सकता है परिवर्तन भी हो जाए। इसलिए निकाय चुनाव पर सारा दारोमदार है। निकाय चुनाव अगर अप्रैल माह में नहीं पड़ा तो सेकंड वीक के बाद कभी भी तिथि आपको देखने को मिल सकती है वन दरोगा की, यानी कि उसी महीने में आपकी परीक्षा कंडक्ट हो सकती है। और आज कुछ चांस है कि कट ऑफ आपका जारी हो जाए, वन दरोगा वाला नहीं आता है तो सोमवार या मंगलवार तक जारी होने की संभावनाएं दिख रही, नेक्स्ट वीक आ जाएगा। लेकिन आज इंतजार करिए, आज संभावनाएं दिख रही है कि कट ऑफ जारी कर दिया जाएगा। आज काउंटडाउन शुरू हो गया है। आज फिर मैं बता रहा हूं, आज वेबसाइट को चेक करते रहिए, हो सकता है कि वन दरोगा का कट ऑफ जारी कर दिया जाए। बात समझ रहे हैं? और एक महत्वपूर्ण जानकारी और देना चाहता हूं, एजीटीए या बीडीओ में से एक वैकेंसी आपको देखने को मिल सकती है मार्च टू अप्रैल तक। फरवरी में आ जाए तो कोई बात नहीं, 10-15 दिन पहले आ गई तो कोई बात नहीं, लेकिन इन दो भर्तियों में से एक भर्ती आपको देखने को मिलेगी, इसकी संभावनाएं दिख रही हैं। आगे छोटी मोटी भर्तियां आती रहेंगी, किसी को उसके बारे में जानकारी ही नहीं मिल पाएगी। तो सही सटीक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेट करें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार। पूरा वीडियो सुनने के लिए दिल से धन्यवाद।